नमस्ते व्यूवर्स, मैं सोनू भाई MB Creation से, उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे। आज का वीडियो बहुत खास रहने वाला है। जैसे आपको मैंने बताया कि आपने मेरी थंबनेल देखी होगी और थंबनेल के ऊपर जैसे चालीस रुपये, साठ रुपये और अस्सी रुपये, ये तीन रेंज मैंने लगाई हुई है और हैवी साड़ी आपने देखी होगी सारी, और शायद उसी को देख के आपने इंप्रेस होकर आपने वीडियो ओपन किया होगा। लेकिन वैसा कुछ मैं आपको दिखाने नहीं वाला हूँ, क्योंकि मेरे पास में वो रेंज के अंदर वो साड़ियाँ ना तो मैं प्रोवाइड करवा पाता हूँ, ना सूरत का कोई भी व्यापारी जो जेन्यून होता है वो प्रोवाइड नहीं करवा पाएगा आपको। तो उनका एक्चुअली फैक्ट क्या होता है, जैसे मेरे कई व्यूवर्स ने भी मुझसे ये चीज़ पूछी थी कि यार चालीस, साठ और अस्सी, ये सौ के नीचे जो साड़ियाँ आती है उनकी एक्चुअल चीज़ वो होती क्या है, वो कैसे मिलती है, क्या मतलब क्वालिटी क्या होती है, कपड़ा क्या आता है, वो कैसे होता है। तो पहले तो ये चालीस पचास वाली साड़ियों की थोड़ी सी गणित मैं आपको समझा देता हूँ, फिर आगे के अपन बात करते हैं। कि जैसे आपने एक चीज़ नोट करी होगी, आप किसी भी गांव में रहते हो, किसी भी आ, किसी भी सिटी में रहते हो, अपने जो घर के जो बूढ़े बुजुर्ग होते हैं, आपको मालूम होगा पुरानी साड़ियाँ दे के बर्तन ले लेते हैं घरों से। हर जगह चलता है ना ये चीज़, ये आप भी देखते होंगे, नोट करते होंगे, गांव में भी चलता है, सिटी में भी चलती है ये चीज़ की पुरानी जो यूज्ड साड़ियाँ होती है, जो मतलब घर में कोई नहीं पहनता हो, जो डिफेक्ट हो जाती है, जिनमें इन साड़ियों के अंदर कभी भी नोट करना ब्लाउज़ नहीं आता है। ब्लाउज़ क्यों नहीं आता है? क्योंकि वो यूज्ड होती है साड़ियाँ। वो यूज इसलिए होती है कि भाई अपने पुराने हो चुके हैं कपड़े, वो देने हैं उनके खिलाफ, उनके बदले में कुछ भी बर्तन आ रहा है, बहुत से ऐसे बेचने के लिए भी आते हैं, हर जगह पैसे होता है। तो वो ये साड़ियाँ वही होती है जो रिसाइकल होके बाद में केमिकल वॉश भी होता है इनका, वॉश होने के बाद में वापस यहाँ सूरत मार्केट में बिकती है। और ये कोई पहनने वाला कपड़ा नहीं होता है जो मतलब कई कस्टमर मेरे मानते हैं। अब एक स्टोरी इसी में एक छोटी सी मैं डाल देता हूँ आपको, जो मेरे एक कस्टमर के साथ में ये चीज़ हुई भी थी और फैक्ट है ये चीज़। आप खुद सुनोगे तो आपको आपको भी ऐसा लगेगा कि यार हाँ, इन साड़ियों से ऊपर उठ के ही अपना व्यापार सेट करेंगे तो ज़्यादा बेटर होगा, और ये कचरे में फंसे रह जाएंगे तो सिंपल सी बात है ना तो कुछ कमाई होती है। अभी चालीस वाली साड़ी को आप कितने में बेच लोगे? उम्मीद करते हो आप दो सौ रुपये पाँच सौ रुपये में बेच पाओगे उसको? वो मतलब ऐसा सोच लोगे उसको कट पीस के भाव में भी अगर बेचने जाओगे ना तो चालीस का चालीस भी खड़ा नहीं कर पाओगे आप। ये सिंपल सी चीज़ है। अब इसमें मैं जैसे मेरे एक कस्टमर के साथ में क्या हुआ था वो चीज़ बताता हूँ। एक सिंपल जैसे एक मैं चीज़ बता देता हूँ कि पहले तो जो ये रेंज आती है ना, उनमें अलग अलग एक साड़ी भी मैं आपको दिखाऊंगा ताकि आपको प्रॉपर तरीके से पता चले कि पहले तो जो ये रेंज आती है उसमें देखिए जो सबसे लो रेंज होती है वो चालीस पैंतालीस रुपये कुछ होती है। उसके अंदर बंडल वाइज आपको ना तो वो खोलने दिया जाता है, आती ज़रूर है यहाँ पे। अब उसमें तीन मीटर भी निकल सकता है, चार मीटर भी निकल सकता है, साढ़े चार मीटर भी। अभी अब वो बर्तन बेचने वाले ने कौन सी जगह से वो साड़ियाँ ली है वो तो उसको भी पता नहीं है, तो वो बंडल में मिक्स आती है। अभी किसी लेडीज़ ने अपनी चार सौ रुपये वाली साड़ी दे दी है, अब किसी लेडीज़ ने सौ रुपये वाली साड़ी दी है, तो वो सारी मिक्स क्वालिटी उसी बंडल के अंदर आती है। आपने सौ पीस लिए, दो सौ पीस लिए, पाँच सौ पीस लिए, एक भी कपड़ा रिपीट नहीं होता उसके अंदर। जो मतलब अलग अलग फैंसी और तो बहुत पुरानी चीज़ें होती है यार। दो आजकल के लेडीज़ आपको भी पता है ना, वो महीना दो महीना पहन के नहीं हो कपड़े का पूरा मतलब जब तक निकल निचोड़ नहीं लेते ना कपड़े तब तक वो देते नहीं है। तो उस हालत की साड़ी को सिंपल सी बात है, आप वापस यूज़ करके कहाँ बेचोगे और क्या कमाओगे यार उसमें।
ये सिंपल सी एक तो फंडा आपने समझ लिया। अब प्रिंटेड साड़ी उसके अंदर आती है जो 40-45 वाली आती है, उसमें डैमेज पीस इतने निकलते हैं कि आपने मान लो एक रेशो पकड़ के चलते हैं कि अगर 100 पीस लिया आपने तो 100 में से 90 पीस वो आपको सिर्फ कट पीस के हिसाब से बेचने पड़ेंगे, वो और किसी काम आएंगे नहीं। और मेरे हिसाब से कट पीस में भी इतना पैसा आप खड़ा नहीं कर पाओगे जितना आपने लगाया है। अब एक कस्टमर के साथ में मेरे क्या हुआ है वो चीज़ मैं आपको बताता हूँ कि हज़ार पीस मेरे एक कस्टमर ने लिए थे, जैसे नए वो सूरत से यहाँ पे विजिट करने के लिए आए थे, सॉरी अपनी सिटी से सूरत विजिट करने आए थे कपड़ा खरीदने के लिए। और बहुत सारे वीडियो देखे थे चालीस रुपये, पचास रुपये, साठ रुपये में कि यार धुआंधार साड़ियाँ बिक रही है, मिल रही है खूब। और तो अब बाहर से कोई भी कस्टमर आता है तो सिंपल बात है ना यार, उनको मालूम नहीं रहता, उनको ये रहता है कि यार वाकई में सूरत में इतना सस्ता माल ही मिलता होगा, तो वो इसी वजह से यहाँ पे आते हैं। अब नए नए हैं, ठीक है, थोड़ा एक कॉमन सेंस यूज़ करना बहुत ज़रूरी है कि यार चालीस पचास रुपए में नॉर्मल यार जुराब नहीं आते हैं, रुमाल नहीं आता है तरीके का लेने जाओ तो बनियान नहीं आती, तो कहाँ से साड़ी आएगी यार छः मीटर की? आप ये तो कॉमन सेंस है एक। फिर भी देखो कई आते हैं बाहर से तो उनको ऐसा लगता है कि यार सूरत में मैन्युफैक्चरिंग होती है, इतनी बड़ी मंडी है, एशिया की सबसे बड़ी कपड़ा मार्केट है, तो हो सकता है वहाँ पे इन रेटों के अंदर वाकई में माल मिलता हो। तो वो इसी हिसाब से यहाँ पे आए, उन्होंने एक दुकान से परचेज भी किया। अब जनरली साड़ी होती है छः मीटर की, आप सब जानते हैं जो नॉर्मल जो साड़ी होती है वो छः मीटर की होती है। और अब जैसे मेरे पास में ये छः मीटर की ये साड़ी है, अब छः मीटर की साड़ी होती है, छः मीटर में उन्होंने ऑर्डर दिया किसी दुकान पे जाके हज़ार साड़ी का चालीस रुपये से। यही सब साड़ियाँ दिखाई थी, बस एक चीज़ उनको बोल दी थी कि काका इनमें ब्लाउज़ नहीं आएगा। तो उन्होंने कहा ठीक है ब्लाउज़ क्या है, ब्लाउज़ नहीं आएगा तो भी मेरे तो सौ रुपये में बिक जाएगी। तो हज़ार पीस उनके कितने रुपए में बिके, बने उनके चालीस हज़ार रुपये में। उन्होंने हज़ार पीस का ऑर्डर दिया वहाँ पे और चालीस हज़ार रुपये में वो बने चालीस रुपये के हिसाब से। अब नॉर्मल जनरली जैसे ये जो रेट, ये जो फ्रेश रेट रेट स्टार्ट होती है ना, अब ये मैं चीज़ बताने वाला हूँ, सर ज़रा गौर से सुनना हो तो पता भी चलेगा आपको कि मैं क्या समझाने वाला हूँ। कि ये जो फ्रेश रेट जो बिकती है ना सूरत के अंदर, वो 110 120 रुपये में साड़ी मैन्युफैक्चरिंग होती है विथ ब्लाउज। स्टार्टिंग रेंज होती है ये पूरा, जिसमें कट होता है, छः मीटर की साड़ी होती है, तीस सेंटीमीटर का ब्लाउज होता है, सॉरी ये मतलब साढ़े छः मीटर का कट होता है साड़ी का, ठीक है। अब इसी साड़ी का उन्होंने जैसे चालीस रुपये से ऑर्डर ले लिया, चालीस रुपये से ऑर्डर लेने के बाद में सिंपल सी चीज़ है कि दिखाई भी यही सब चीज़ें, ऐसा नहीं है कि वो कटी फटी दिखाई है, दिखाई यही साड़ियाँ जाती है जो 120, 130, 150, 160 की रेंज में सूरत में मैन्युफैक्चरिंग होती है। यही पाँच सात डिज़ाइन दिखा के ऑर्डर ले लिया जाता है कि यार आपको मिक्स आएगी, इसमें डिज़ाइन है, इसी टाइप के पैटर्न आएंगे सारे। उनमें से साड़ी नहीं दिखाते हैं क्योंकि वो कपड़ा एकदम मरा हुआ कपड़ा होता है, आप हाथ में लोगे तो दिखेगा कि यार ये तो नहीं बेच पाएंगे, वो वैसी क्वालिटी होती है उन साड़ियों की। सौ के नीचे की जो भी साड़ी होती है ना, वो वैसी ही क्वालिटी होती है, तो उनको देख के तो कोई भी ऑर्डर नहीं ले पाएगा। तो आप आपको जो दिखाई जाती है वो यही साड़ी दिखाई जाती है जो फ्रेश होती है, एकदम नई होती है। इनके आठ दस पंद्रह डिज़ाइन है, आपको अलग अलग प्रिंट अलग अलग कलर दिखाते हैं और आपसे ऑर्डर ले लिया जाता है। तो वही उस कस्टमर से ऑर्डर लिया। अब एक सौ बीस रुपये की मान लो साड़ी है ना, तो जब पार्सल उन्होंने ओपन किया तो एक ही साड़ी के तीन तीन टुकड़े थे उसमें दो दो मीटर के, तो होगी चालीस रुपये की साड़ी।
समझ रहे आप मेरा मुद्दा, मैं कहना क्या चाह रहा हूँ कि हज़ार पीस उन्होंने दो दो मीटर के टुकड़े डाल दिए। अब एक्चुअल में वो साड़ियाँ कितनी हुई, 333 पीस ही हुए ना, एक साड़ी के उन्होंने तीन टुकड़े कर दिए थे और पार्सल में हज़ार पीस डाल दिए। जब वो काका का फ़ोन आया कि भाई साड़ी देखी थी, ये आपने क्या भेजा है, ये दो दो मीटर के टुकड़े इसमें निकल रहे हैं, तो सिंपल सी बात उन्होंने, दुकानदार ने ये चीज़ बोली कि भाई चालीस रुपये में जो आता है हमने वही भेजा और आपने यही लिया था। वो कहानी किससे वहाँ पे क्लोज हो गए। अब वो चाचा आज तक है ना उन साड़ियों को मेरे हिसाब से कट पीस में भी वो बनाने तो चालीस हज़ार का लाख रुपये आए थे और चालीस का बीस बनवा बैठे अपना। तो यार ऐसी चीज़ें अब यूट्यूब खोलते हो, हज़ारों वीडियो आपको दिखते हैं, कोई सत्तर रुपये में दे रहा है, कोई सौ रुपये में दे रहा है, कोई डेढ़ सौ रुपये में दे रहा है, हैवी वर्क की साड़ियाँ, हैवी चीज़। आप विजिट करो एक बार, दो दुकान घूमोगे समझ में आएगी गणित क्या है क्या नहीं है। ये चीज़ों के चक्कर में अपने वहाँ से तो किसी के अकाउंट में पैसे डाल ही मत देना गलती से भी, कोई मतलब नहीं है। ये पंद्रह बीस हज़ार रुपये डाल के उसमें क्या आपका मन ख़राब हो जाएगा यार, सिंपल सी बात, आपका खुद का मन ख़राब हो जाएगा कि यार क्या मैं आगे सूरत से परचेज नहीं करना, क्यों? उसमें रीज़न एक ही रहा कि आप सही जगह तक पहुँच नहीं पाए, आपने गलत जगह परचेज करी, उनसे आपने जैसे भी चीटिंग फ्रॉड हुई, होने के बाद आपने अपना मन बदल लिया। तो ऐसा नहीं है, यहाँ आके परचेस करो तो मज़ा भी आएगा काम करने में और चीज़ मिलेगी वाकई में कमाने वाली। और ये ऐसे वीडियो ना, एक आप जब यूट्यूब पे सर्च करते हैं ना Surat textile market, Surat wholesale market या कुछ भी सूरत कपड़ा बाज़ार, कुछ भी आप सर्च करते हैं, लाखों वीडियो आते हैं सूरत के, उसके अंदर आपको करीब करीब नब्बे हज़ार वीडियो, लाख में से नब्बे हज़ार वीडियो इसी टाइप के मिलेंगे जो किसी काम के नहीं रहते हैं। ना तो उनमें आपको कोई जानकारी दी जाएगी तरीके की, ना कुछ प्रोडक्ट ऐसा दिखाया जाएगा जो वाकई में जेन्यून हो, और सिर्फ एक आप समझ ही रहे हो क्या बोल रहा हूँ मैं। तो यार ये जो 40, 50, 60, 70, 80 वाली जो साड़ियाँ होती है ना, उनकी ये गणित होती है। तो खाली इसमें से आप खुद समझदार हैं कि आपने अगर परचेज भी कर ली मान लो और 4-4 मीटर के आपने ले भी लिए उसमें टुकड़े, तो यार साड़ी के हिसाब से तो उसको कोई भी परचेज नहीं करेगा और ना आप बेच पाओगे। हाँ, कट पीस के हिसाब से आपको ले जाना हो, आपको लगे, क्योंकि वो एकदम नहीं होता है यार। एक लेडीज़ ने ऐसा समझ लो ना, उसको 200 बार पहना होगा यार, 500 बार पहना होगा, तो उस कपड़े की हालत अब क्या हो गई होगी, वो यूज़ करने लायक थोड़ी है यार। अब उसके बाद मतलब उनका केमिकल वॉश हो चुका है यहाँ पे, तो कपड़ा वो मर चुका है, वो देखते ही ऐसा लगता है कि नहीं, स्मेल आती है उसके अंदर बहुत गंदी यार। तो वो चीज़ें नहीं है परचेस करने लायक में। तो ये आज का एक वीडियो था और टॉपिक था तो कि आपको इसके बारे में अवेयर करवाना बहुत ज़रूरी था कि ये साड़ियों के चक्कर में अपना पैसा और टाइम बर्बाद नहीं करें। रेटों से, अच्छी रेटों से माल अपना स्टार्ट करें, काम अपना स्टार्ट करें, अच्छी रेटों का माल अपनी शॉप में रखें, घर से रखें। अगला वीडियो भी जैसे मैं एक बनाऊंगा तो उसमें आपको मैं कपड़े का काम अगर आप नया चालू करना चाहते हैं तो कितने तरीके से कर सकते हैं वो काम और कितने कितने बजट में कर सकते हैं, तो वो वीडियो में जो मेरा नेक्स्ट वीडियो आएगा ना, मैं उसी टॉपिक पे बनाता हूँ ताकि आपको थोड़ी गाइडेंस मिले और आपको अगर स्टार्ट करना है तो वीडियो देख के आपको थोड़ी बहुत जानकारी अच्छी आप तक पहुंच जाए। चलिए फिर मिलते हैं नए वीडियो में। उम्मीद करता हूं आपको ठीक लगा होगा। चैनल को लाइक लाइक और शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि कैसा लगता है वीडियो। चलिए थैंक यू.